हेलो गाइस, तो आज हम अपना मैथ का दूसरा टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। इसका नाम Pipe and Cistern है। ये बिल्कुल Time and Work की तरह ही है, क्योंकि हमने पहला चैप्टर Time and Work करा था तो साथ साथ इसको भी ख़त्म कर लेते हैं। सेम तरीका है, बिल्कुल सेम, थोड़ी बहुत चीज़ें अलग है, वो मैं आपको अभी बता दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप सभी को पता है चैनल का नाम eGuruKool है। Please like and subscribe it and then now we are we are going to start it. <clears throat> Tap A can fill a tank in 8 hours, tap B can fill a tank in 12 hours. If both tap open together then time to fill full the tank is. Same सवाल है जैसे वो था कि एक किसी काम को इतने दिन में कर सकता है, दूसरा इतने दिन में, तो दोनों मिलकर कितने में करेंगे। उसी तरीके से इस बार वो दिन में करते थे, यहाँ घंटे में दे दिया। तरीका बिल्कुल सेम है, वैसे ही करेंगे। टैप ए लिख लिया, टैप बी लिख लिया, टैप ए के नीचे उसके घंटे, टैप बी के नीचे उसके घंटे, दोनों का एलसीएम ले लिया। आठ और बारह का एलसीएम कितना आएगा भाई, चौबीस। ठीक है, ये कितना आ गया। देखो उस Time and Work में हम इसको क्या लेते थे, unit, total work in unit. इस बार इसको लीटर मान लो। भाई टंकी भरनी है, कितने लीटर की टंकी है, चौबीस लीटर की। ये आठ घंटे में भर दे रहा है, तो एक घंटे में कितने लीटर पानी भरेगा भाई। ठीक है, तो वो निकाल लो। यहाँ से तीन आ गया, यहाँ से कितना आ गया, दो। तो इन दोनों टैप की क्या आ गई भाई, एफिशिएंसी आ गई, या एक घंटे का काम आ गया। ये कितना भरता है भाई, तीन लीटर। ये कितना भरता है, दो लीटर। इतना सबको समझ में आया होगा। अब दोनों क्या है, दोनों को जोड़ दो, क्योंकि दोनों को एक साथ ओपन करने की बात कर रहा है, दोनों टैप को एक साथ चलाने की बात कर रहा है, तो हमने दोनों एक साथ चला दी, तो दोनों को जोड़ दो। दोनों को एक घंटे का काम जोड़ दिया, तीन प्लस दो कितना आ गया भाई, पाँच। तो भाई एक घंटे में कितना लीटर पानी भरते हैं, पाँच। टोटल भरना कितना है, चौबीस। कितने घंटे लगेंगे भाई, चौबीस बटे पाँच, टोटल काम बटे जो एक घंटे में कर रहे हैं वो। तो पाँच चौक बीस, चार सही चार बटे पाँच घंटे लगेंगे भाई टंकी को फुल भरने में। ठीक है, सबको समझ में आया होगा। सेम उसी तरीके से सारा पूरा चैप्टर ख़त्म कर देंगे। बस इसमें थोड़ा सा अभी आगे जो हम सवाल करेंगे, पहला मैंने सवाल थोड़ा आसान सा ले लिया था, अब जो सवाल करेंगे ना उस देखो Time and Work में कोई भी हमारा काम नेगेटिव में नहीं हो रहा था, लेकिन इसमें होगा, क्योंकि वो कहेगा कि टंकी के तले में छेद है या एक उसमें ऐसा नल लगा है जो खाली करने के काम आता है, तो वो काम होगा इसमें जो Time and Work में नहीं सीखा था, तो वो अभी मैं अगले ही सवाल में आपको समझाऊंगा।
अगला सवाल है भाई question number two pipe and cistern का। इसमें क्या कह रहा है भाई, tap A can fill a tank in five hours. एक जो टैप है हमारा वो पाँच घंटे में टंकी को भर देता है, बी टैप छः घंटे में भर देता है, और कोई टैप सी है जो उसको खाली कर सकता है कितने टाइम में भाई, बारह घंटे में। अगर तीनों को एक साथ चला दिया जाए तो टैंक कितनी देर में भरेगा, भरेगा या नहीं भरेगा वो भी देखना है। तो टैंक तो भरेगा खैर, क्योंकि इसकी कैपेसिटी क्या है, कम है। अब देखो <clears throat> सेम उसी तरीके से जिससे हम पूरा Time and Work हमने ख़त्म करा है, ए बी सी। ए कितने में कर रहा है भाई, पाँच घंटे में भर रहा है। सी क्या काम कर रहा है भाई, छः घंटे में भर रहा है, और सॉरी बी छः घंटे में भर रहा है, सी क्या कर रहा है, बारह घंटे में खाली कर रहा है। तो देखो खाली करने के वाले के सामने ना माइनस का निशान लगा लेना, क्योंकि ये काम को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है एक तरह से। हमें काम अगर ये दोनों ही करते तो जल्दी ख़त्म हो जाता, लेकिन ये लीकेज लगा लो या टैप सी लगा लो जो खाली करने का काम कर रहा है, उसकी वजह से जो टैप का टाइम था वो बढ़ गया है भरने का, टैंक का। अब तीनों का एलसीएम ज़रूर लेना है, तीनों का एलसीएम लो भाई, कितना आएगा जल्दी बताओ, एलसीएम कितना आएगा? एलसीएम आएगा सिक्सटी, ठीक है, तीनों का एलसीएम ले लो साठ। ऐसा टर्म या कोई भी ऐसा टर्म भी ले सकते हो जो तीनों से मल्टीप्लाई हो रहा हो, Time and Work में बताया था। सिक्सटी आ गया। अब ए भरने का काम कर रहा है तो पाँच घंटे में पूरा टैंक भर देता है, जिसकी कैपेसिटी मान लो कितनी है, सिक्सटी लीटर, तो एक घंटे में कितना भरेगा भाई, साठ बटे पाँच कितना, बारह लीटर पानी। बी क्या करेगा भाई, बी भी भर रहा है, ये कितना भर रहा है, दस लीटर, ठीक है, एक घंटे में। और सी क्या कर रहा है भाई, सी खाली करने का काम कर रहा है, लेकिन कर तो रहा है, अगर ये पूरा टैंक भरा हो तो सी कितनी देर में खाली कर देगा, पाँच, एक घंटे में कितना खाली करेगा, पाँच लीटर। लेकिन मैंने फिर बताया था इसके सामने हमेशा क्या लिख लेना, नेगेटिव लिख लेना, क्योंकि ये खाली करने का काम कर रहा है। क्योंकि अब जब तीनों को जोड़ेंगे ना तो ये दोनों मिलकर जितना काम कर रहे हैं उसको कुछ उसमें से ये घटाना पड़ेगा, क्योंकि ये खाली करने का काम कर रहा है, ये भरने का काम कर रहा है। तो ओवरऑल रिजल्ट आ क्या रहा है हमारे पास, टैंक भर रहा है या खाली हो रहा है, ठीक है। कई बार इसकी कैपेसिटी ज़्यादा होगी तो उस केस में वो सवाल में देगा तुमसे कि पूरा भरा हुआ है टैंक और फिर तीनों को एक साथ चलाया है, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि नहीं तो नेगेटिव में काम रहेगा तो टैंक भरेगा कैसे। अब देखो यहाँ पे क्या काम हो रहा था भाई, ये पाँच घंटे में टैंक को भर दे रहा था, बारह लीटर पर आवर भर रहा है, ये दस लीटर और ये पाँच लीटर पर आवर खाली कर रहा है। तो टोटल जब तीनों को एक साथ चलाया जाएगा, ठीक है, तो हुआ क्या कि बारह जमा दस माइनस का पाँच, बाईस में से पाँच गए भाई, कितना आ गया सत्रह। सत्रह लीटर एक घंटे में पानी। ओवरऑल रिजल्ट क्या आया कि सत्रह लीटर पानी तो टैंक में भर रहा है। तो टोटल भरना कितना था, साठ लीटर। एक घंटे में भर कितना रहे हैं हम भाई, सत्रह। तो टाइम कितना लगेगा, सिक्सटी अपॉन सेवनटीन। सही बटे में लिखना चाहो तो सत्रह तिहाई इक्यावन, सत्रह घंटे, इतने घंटे में टैंक हमारा भर जाएगा। होप सबको ये सवाल समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से बता देता हूँ। देखो तीनों का काम दे रखा, तीन टैप थे, दो का काम था भरने का, तीसरे का काम था खाली करने का। ए और बी भर रहे थे, सी क्या कर रहा था खाली, इसलिए हमने उसके सामने क्या लिख दिया, नेगेटिव, क्योंकि वो काम को बढ़ा रहा है। <clears throat> ए पाँच घंटे में भर रहा था, बी छः घंटे में भर रहा था, सी बारह घंटे में खाली कर रहा था। तीनों का ले लिया एलसीएम, एलसीएम कितना आया सिक्सटी। इतने लीटर का हमने टैंक मान लिया कि साठ लीटर का टैंक है और ये इतने इतने घंटे में उसको भर रहे हैं और ये इतने घंटे में खाली कर रहे हैं। अब ए पाँच घंटे में साठ लीटर पानी भर रहा है तो एक घंटे का काम क्या आ गया भाई बारह लीटर, या उसका ये एफिशिएंसी लगा लो, ठीक है। एक घंटे के काम को हम क्या बोलते हैं, एफिशिएंसी। बी का कितना आया दस, ये बी की एफिशिएंसी आ गई, और सी क्या कर रहा है, टैंक को खाली कर रहा है, तो ये सी की एफिशिएंसी के सामने हमने माइनस लिख दिया, क्योंकि जब ओवरऑल तीनों को चलाएंगे ना तो जो रिजल्ट आना चाहिए वो इससे ही आएगा कि ये नेगेटिव वाला है नेगेटिव, ये पॉजिटिव वाले हैं पॉजिटिव। तो ओवरऑल रिजल्ट क्या आया हमारे पास, बारह दस बाईस में से सत्रह ये खाली कर दिया इसने पाँच लीटर, तो बच गया कितना सत्रह। अब टोटल था साठ लीटर भरना था, हम भर रहे हैं एक घंटे में सत्रह, तो कितनी देर में भर देंगे भाई, साठ बटे सत्रह या तीन सही नौ बटे सत्रह घंटे में। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा। <clears throat> देखो इसमें क्या कह रहा है कि दो Pipe है ए और बी, वो किसी टैंक को अलग-अलग साठ मिनट और पिचहत्तर मिनट में भर सकते हैं सेपरेटली। ये थर्ड Pipe की तीसरा Pipe है जो उसे खाली करने के लिए यूज़ किया गया है, ठीक है, उसको हम सी मान लेंगे। कह रहा है अगर तीनों Pipe को एक साथ चला दिया जाए तो सिस्टम को भरने में कितना टाइम लगता है भाई, पचास मिनट। तो सवाल में पूछ क्या रहा है हमसे कि जो तीसरा Pipe है जिसका काम खाली करने का है, अगर टंकी फुल भरी हुई हो तो वो अकेला उस टंकी को कितने टाइम में खाली कर देगा, ये सवाल है।
तो ये सवाल थोड़ा सा पिछले सवाल जैसा ही है, लेकिन इस बार उसने हमें <clears throat> तीनों का काम दे दिया, पूछ लिया थर्ड वाले का कि अगर टंकी फुल हो। तो ये सवाल भी मेरे को करवाना था तो मैं, मैंने ले लिया ये सवाल। अब देखो ए बी और सवाल में हम तीसरी चीज़ क्या दे रखी है कि तीनों जब मिल जा रहे हैं, ठीक है। मैं इसको हर बार माइनस इसलिए लिख रहा हूँ भाई, इसका काम हमेशा टैंक को खाली करने का, तो ये याद रहे इसलिए मैं हमेशा माइनस लिखता हूँ, आप लोग भी ऐसा कर सकते हो। ए के नीचे ए का काम साठ मिनट में भर दे रहा है भाई, सिक्सटी मिनट में, ये पिचहत्तर मिनट में, और जब ये तीनों काम कर रहे हैं तब पचास मिनट में टैंक भर जा रहा है। तीनों का लेंगे एलसीएम, साठ और पचास का तीन सौ, पिचहत्तर, हाँ पिचहत्तर चौके भी तीन सौ, तो तीन सौ एलसीएम आएगा, ठीक है। ये आ गया, इतने लीटर का हमारे पास टैंक है, इसको लीटर मान लो, ठीक है भाई। अब ए क्या है, ए भर रहा है काम, ए का काम क्या है, भरने का। ये एक घंटे में कितना पानी भर देगा भाई, साठ पंजे तीन सौ, पाँच लीटर, एक सॉरी ये मिनट में है सारे, एक मिनट में, तो एक मिनट में कितना पानी भर देगा ये, पाँच लीटर। ये कितना भाई, चार लीटर, ठीक है। ये इसकी एफिशिएंसी इससे कम है। और जब ये तीनों एक साथ काम कर रहे हैं तब कितना भरा जा रहा है भाई, क्योंकि ये दोनों भरने की, इन दोनों की एफिशिएंसी ज़्यादा है, इसकी कम है, तो ओवरऑल तो अब भी टैंक भर रहा है। अब कितनी देर में भर रहा है, जब तीनों काम कर रहे हैं तब पचास मिनट में भर जा रहा है। तो जब ये तीनों काम कर रहे हैं तब काम क्या हो रहा है भाई, छः लीटर पानी भरने का हो रहा है। अब देखो, अब उसने सवाल में पूछा क्या है कि सी जब अकेला टैंक फुल भरा है तो कितना काम, कितनी देर में ये पूरे टैंक को खाली कर देगा। तो यहाँ पे हमने निकालना क्या है, सी अलोन। अब देखो मेरे पास A plus B minus C है, ठीक है, ये वाला काम है, तो इसमें से अगर ये वाला घटा दूं तो सी का आ जाएगा मेरे पास, ठीक है। तो ये दोनों मिलकर तो भाई नौ यूनिट, नौ लीटर पानी पर मिनट भर रहे थे, तीनों मिल जा रहे हैं तो छः काम हो रहा है। तो कितना, जाहिर सी बात है कितना कम कर रहा है ये, खाली कितना कर रहा है, तीन लीटर, ठीक है। दोनों नौ कर रहे थे, तीनों छः कर रहे हैं, तो तीसरे का काम कितना आ गया, तीन। तो सी का आ गया भाई तीन लीटर खाली कर रहा है, फिर से माइनस लिख दिया मैंने इसके सामने। वैसे अब, अब तो ना भी लिखे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसका काम यहीं तक था माइनस का। ये तीन लीटर पर मिनट खाली कर रहा है, टोटल टैंक तीन सौ लीटर का कितनी देर में खाली कर देगा भाई, तीन सौ बटे तीन, सौ मिनट लगाएगा भाई, सौ मिनट में टैंक खाली कर देगा, ठीक है। ये, ये सवाल भी मेरे को कराना था इसलिए मैंने ले लिया।
क्वेश्चन नंबर फोर है, देखो इसी टाइप के सवाल आते जाएंगे इसमें, तो मैं टाइप के हिसाब से नहीं सवाल ही ले रहा हूँ, आठ दस सवाल में सारा चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि दो टैप है ए और बी, जो किसी टैंक को भाई पाँच घंटे और बीस घंटे में भर सकते हैं। यदि दोनों टैप एक साथ खोल दिए जाएं तो लीकेज के कारण टैंक को भरने में तीस मिनट एक्स्ट्रा लगते हैं। तो अगर टैंक फुल भरा हो तो लीकेज के द्वारा टैंक को खाली करने में कितना समय लगेगा, ये सवाल है। तो देखो भाई इसको दो पोर्शन में करेंगे, क्योंकि इस सवाल में, इस पर्टिकुलर सवाल में हमें ये नहीं दे रखा कि दोनों जब काम करते हैं, दोनों भरने का जब काम करते हैं टैप, तो कितना टाइम लगता है। तो पहले वो निकालेंगे हम। टैप ए और टैप बी, ये पाँच घंटे ले रहा था, ये, ये बीस घंटे, हाँ घंटे में ही है सवाल। एलसीएम कितना आया भाई, बीस, ठीक है। ये चार यूनिट काम कर रहा था, यानी चार लीटर पर आवर के हिसाब से ये कितना कर रहा था, एक। तो जब दोनों मिल जा रहे हैं ए प्लस बी, तब कितना काम हो रहा है, पाँच लीटर पर आवर। तो कितने घंटे में भर देंगे जब दोनों मिलके काम करेंगे भाई। यहाँ से आ गया हमारे पास कि जब दोनों मिलकर काम कर रहे हैं तो चार घंटे में टैंक भर जाता है। लेकिन एक लीकेज हो गया है टैंक में, जिसकी वजह से अब चार घंटे नहीं भाई, कितने घंटे लग रहे हैं, साढ़े चार घंटे। तो साढ़े चार घंटे के भी घंटे बना लो, ठीक है, साढ़े चार ऐसे लिख लो, इसके सही बटे में बना लो, कितना आ गया भाई, नौ बटे दो घंटे जब तीनों काम कर रहे हैं, ठीक है। एक टैप सी और आ गया, तो उसको मैं थोड़ा इधर लिख ले रहा हूँ। ए है, ये बी है, और ए प्लस बी और माइनस सी, जब ये तीनों काम कर रहे हैं एक साथ, है भाई। तो यहाँ से क्या हो रहा है, ये कितने घंटे में भर रहा था, पाँच घंटे में, ठीक है। या इसको ए प्लस बी भी लिख सकते हैं यहाँ पे, तीनों ना लिख के, क्योंकि अब तो ए प्लस बी हमने निकाल लिया। इसको ये ऐसे लिख लो, इसको लिख लेंगे ए प्लस बी। ये कितने घंटे में भर दे रहा था भाई, चार घंटे में। थोड़ी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी इसलिए मैंने ए प्लस बी वाला ले लिया। यहाँ से कितना आया, नौ बटे दो। तो Time and Work में भी बताया था मैंने, इसको सही बटे से घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसका इस ऊपर वाले का एलसीएम ले लेना हमेशा। ये जो बटे वाला दो है, जब आप इसका एफिशिएंसी या एक, एक घंटे का काम निकालोगे तब ये अपना काम कर देगा, ठीक है। नौ और चार का एलसीएम लोगे कितना आएगा भाई, छत्तीस आएगा, ठीक है, क्योंकि कोई कॉमन तो है नहीं इसमें, दोनों का मल्टीपल ही इसका एलसीएम होगा।
ये आ गया। उसके बाद जब ये तीनों मिल, दोनों मिल जा रहे हैं तब कितना काम हो रहा है, नौ, नौ लीटर पर आवर। और जब तीनों मिल जा रहे हैं तब कितना काम हो रहा है भाई, अब ये यहाँ से निकालेंगे, छत्तीस बटे नौ करेंगे, बटे दो करोगे तो दो कहाँ चला जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई में, ठीक है। तो मैं इसको यहीं लिख दे रहा हूँ, नौ चौक छत्तीस, और कितना काम हो गया भाई, आठ, चार दूनी आठ। जब तीनों मिल जा रहे हैं तब आठ लीटर काम हो रहा है, मतलब आठ लीटर पर आवर के हिसाब से, और जब दो मिल जा रहे हैं तब नौ। तो भाई सी का काम यहाँ लिख दें हम, सी कितना काम कर रहा है, जाहिर सी बात है दो बंदे नौ कर रहे हैं, तीन बंदे आठ कर रहे हैं, तो सी का क्या बचा, एक। तो ये एक काम कर रहा है कितना भाई, एक लीटर पर आवर के हिसाब से टंकी को खाली कर रहा है अपना लीकेज, ठीक है। मैंने इस लीकेज को भी एक टैप ही मान लिया, आप भी इसी तरह से कर लेना। टोटल कितने लीटर पानी था, छत्तीस, ये एक लीटर पर आवर के हिसाब से खाली कर रहा है, कितना टाइम लगेगा भाई, छत्तीस बटे एक, ये छत्तीस घंटे लगेंगे इसको खाली करने में लीकेज, अगर टंकी पूरी भरी हुई है तो। ये माइनस सिर्फ इंडिकेशन है कि इसका काम खाली करने का है, इस माइनस को घबराना मत देख के, इसका काम सिर्फ इतना ही है कि हम इसको इसलिए लिख रहे हैं कि इंडिकेशन है कि ये भाई टंकी को खाली करने का काम कर रहा है। होप आप लोगों को सवाल समझ में आ रहा होगा। ऐसे ही और दो चार ऐसे ही सवाल और करेंगे इसके ऊपर जो मेरे को सही सही लग रहे हैं, उस टाइप के सारे लगभग करा दूंगा मैं। फिर भी कोई बच जाए तो आप लोग कमेंट में लिख देना, एक फिर सेपरेट वीडियो बना देंगे। Time and Work का कुछ एक आध टाइप बची होंगी और सिस्टर्न की टाइप, Pipe and Cistern की कोई एक आध टाइप बची होगी तो उसकी एक सेपरेट वीडियो बना दें। वैसे मैं कोशिश तो यही कर रहा हूँ कि ना ही बचे, फिर भी अगर कोई लग रहा हो आप लोगों को तो आप कमेंट में ज़रूर लिखना, और आपको थोड़ी बहुत जो भी इसमें सुधारजनक चीज़ें लग रही हो कि नहीं इसमें आपको ऐसा करना चाहिए, वो भी आप ज़रूर लिखना, क्योंकि ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे अभी जो ये वीडियो देख रहे होंगे जो पहले कहीं और से भी तैयारी जिन्होंने करी होगी या किसी और यूट्यूब चैनल से भी जुड़े हुए होंगे। तो कोशिश तो मेरी यही है कि चीज़ों को सिंपल करके आपको बताऊं, फिर भी अगर कोई कमी रह रही हो तो ज़रूर कमेंट में लिखना आप। नंबर पाँच Pipe and Cistern का, देखो ये भी थोड़ा बढ़िया सा क्वेश्चन लगा मुझे। कह रहे a tank filled by three pipes A B and C, तीन पाइपों के द्वारा एक टैंक भरा जाता है भाई, कितनी देर में, पाँच घंटे में, जब वो तीनों एक साथ काम करते हैं। उसके बाद देखो उनकी एफिशिएंसी यानी उनके <clears throat> <clears throat> उनकी एफिशिएंसी के बारे में बता रहा है कि जो Pipe सी है वो <clears throat> दुगनी गति से काम करता है बी से, और जो बी है वो दुगनी गति से काम करता है ए से। तो ए कितना टाइम लेगा टैंक को फुल भरने में, ये सवाल है भाई। तो देखो एफिशिएंसी का मैंने रोल पहले ही आपको बता दिया है Time and Work में कि एफिशिएंसी जिसको समझ में आ गई वो दोनों चैप्टर बहुत आसानी से कर लेगा। तो यहाँ देखो, अब <clears throat> पहले ऐसे लिख ले रहा हूँ मैं, ए बी सी। देखो अब सवाल को थोड़ा समझने की ज़रूरत है कि दे तो यहाँ से रखा है कि सी दुगनी गति से काम करता है बी से, फिर बी दुगनी गति से करता है ए से, तो हमें मानना किसका है। तो शुरू करते देखो जिसकी सबसे कम है वहाँ से चलते हैं। मान लो ए की अगर एफिशिएंसी एक है तो बी की इससे दुगनी थी कितनी हो जाएगी भाई, दो। एफिशिएंसी लिख रहा हूँ मैं यहाँ, ठीक है। और सी की कितनी हो जाएगी, वो बी की दुगनी है, तो एफिशिएंसी तीन हो गई आ गई हमारे पास, ए की एक, बी की दो और सी की चार। तो यहाँ लिख लिया मैंने ए बी और सी, एक दो और चार। एफिशिएंसी यहीं लिखते हैं हम लोग। उसके बाद देखो ये चीज़ दे रखी है हमारे को, क्या दे रखा है कि जब तीनों मिलकर काम करते तो कितने घंटे लगते हैं, कितने घंटे लगते हैं भाई, पाँच। और तीनों जब मिल जाते हैं तो तीनों की एफिशिएंसी कितनी हो जाती है वो निकाल लो, क्योंकि अगर एफिशिएंसी हमारे पास तीनों की है और तीनों का काम है तो टोटल काम आ जाएगा हमारे पास। यही तो करते थे Time and Work में भी हम, हमारे पास कोई भी दो वेरिएबल हो, वेरिएबल हो सॉरी, तो तीसरा हम आराम से निकाल लेते। तीनों की कितनी आएगी, चार दो छः एक सात, ये आ गई तीनों की एफिशिएंसी। टाइम कितना लेते थे भाई, पाँच घंटे। आपस में दोनों को कर दो मल्टीप्लाई, क्या आ जाएगा, टोटल काम आ जाएगा। इतने लीटर का टैंक आ गया हमारे पास। अब पूछा क्या है सवाल में भाई, उसने हमसे, उसने हमसे सवाल में पूछ लिया कि ए कितनी देर में पूरे टैंक को भरेगा। तो एक घंटे में कितना काम करता था, एक लीटर भरना कितना है, पैंतीस, तो पैंतीस बटे एक, पैंतीस घंटे लगाएगा भाई कौन, ए। ठीक है, यहाँ से ए का काम आएगा पैंतीस घंटे। अगर वो बी का पूछ लेता तो बी का निकाल दो भाई, एक घंटे में कितना काम करता था, दो, टोटल काम है कितना, पैंतीस, तो पैंतीस बटे दो इतने घंटे लगाएगा बी। सी का पूछ लेता तो सी का कितना है भाई, चार, एक घंटे में कितना काम कर देता है, चार लीटर पानी भर देता है, तो टोटल था कितना, पैंतीस, पैंतीस बटे चार। तो भाई सवाल को समझने की ज़रूरत है और एफिशिएंसी को तो खास तौर पे, ठीक है, एफिशिएंसी को खास तौर पे समझ लोगे तो इजीली सवाल कर पाओगे।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई हमारा, <clears throat> कह रहा है two pipes A and B can fill a tank in fifteen hours and twenty hours. दो Pipe ए और बी किसी टैंक को पंद्रह घंटे और बीस घंटे में भर सकते हैं। एक तीसरा Pipe है जो खाली करने का काम करता है और वो पूरे भरे हुए टैंक को कितने पच्चीस घंटे में भाई खाली कर देता है। फिर सवाल में क्या कह रहा है, सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोला जाता है, लेकिन दस घंटे के बाद जो Pipe सी है जिसका काम खाली करने का है उसको बंद कर दिया जाता है। तो अब जो टैंक है उसको भरने में कितना समय लगेगा, ये सवाल है भाई। तो देखो इसमें करना क्या है, ये ए है, ये बी है, ये सी है हमारे पास। इसका काम क्या है, खाली करने का। ये पंद्रह घंटे में भाई भर देता है, ये बीस घंटे में भर देता है, और जो तीसरा Pipe है इसका क्या काम है भाई, खाली करने का है, ये पच्चीस घंटे में खाली कर देता है। तो भाई इन तीनों का ले लो एलसीएम, तीनों, तीनों का एलसीएम कितना आएगा, तीन सौ। तो इतने लीटर का हमारे पास ये टैंक आ गया। ये पंद्रह घंटे में भर देता है, ये बीस घंटे में, ये पच्चीस घंटे में खाली कर देता है। तो इसका एक घंटे का काम कितना आ जाएगा, बीस लीटर। ठीक है, ये बीस लीटर काम करता है भाई एक घंटे में। ये कितना करता है, ये पंद्रह लीटर करेगा। तीन सौ बटे बीस करोगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह लीटर। उसके बाद ये कितना करेगा भाई, जो लोग सीधा ये वीडियो देख रहे होंगे उनको शायद समझ नहीं आ रहा होगा ये बीस कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आ गया। तो भाई उसके लिए उन पहले तो उनको बता दूं, उनको पहले से वीडियो देखनी चाहिए, फिर भी ना देखना चाहे, सिर्फ Pipe and Cistern समझना है तो भाई टोटल वर्क जो हमारा आ जाता है उसके अपॉन जो ये टाइम टेकन था इसको कर दोगे तो ये क्या आ जाती है हमारे पास, एफिशिएंसी आती है या वन डे वर्क आता है। ठीक है, एक दिन का काम या उसी को हम एफिशिएंसी बोलते हैं, वो आता कहाँ से है कि जो टोटल काम हमारे पास उसके अपॉन ये टाइम टेकन करने से। ठीक है, ये पंद्रह आ गया, ये कितना आ जाएगा भाई, बारह।
ठीक है, ये काम आ गया बारह। इसके आगे माइनस इसलिए लिखता हूँ मैं बार बार ताकि याद रहे, ये जोड़ ना दूँ गलती से। आप लोग भी ऐसे ही करना, गलती नहीं होगी आपसे कभी भी। ठीक है भाई, ये हो गया हमारे पास। अब देखो, जब ये तीनों मिल जा रहे हैं तब काम हो क्या रहा है, A plus B minus C. ये निकालना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि भाई दस घंटे तक ना ये तीनों Pipe चले हैं एक साथ, तो दस घंटे का हमें काम निकालना पड़ेगा कितना काम हो गया है, फिर हम रिमेनिंग काम निकालेंगे, फिर ये सवाल का आंसर आएगा। तो टोटल काम था कितना, तीन सौ हमारे पास। तीनों जब ये मिलकर कर रहे तब एक घंटे में कितना काम कर दे रहे भाई, बीस और पंद्रह पैंतीस माइनस बारह करो कितना आ जाएगा, तेईस। इसको मैं बार बार लीटर इसलिए लिख रहा हूँ कि टंकी का सवाल है तो लीटर से ज़्यादा सही से हो पाता है, समझ में भी सही से आता है। तो एक घंटे में भाई तेईस लीटर पानी भर रहा है तो दस घंटे में कितना भर जाएगा जब तीनों मिल जा रहे हैं, तेईस गुणा दस, दो सौ तीस लीटर पानी भर गया भाई दस घंटे में। भरना कितना था, तीन सौ लीटर, रिमेनिंग कितना बचा, तीन सौ माइनस दो सौ तीस, सत्तर लीटर पानी और भरना है। सत्तर लीटर पानी भरना किसको है भाई, सी तो बंद कर दिया और ये तो पहले से भी खाली करने का काम कर रहा था, तो अब जो काम बच गया वो करना किसको है, इन दोनों को। तो भाई ये दोनों एक घंटे में कितना काम करते थे, बीस प्लस पंद्रह, पैंतीस लीटर पानी ये एक घंटे में भरते थे। तो अब भरना कितना है, सत्तर। कितना टाइम लेंगे भाई, सत्तर बटे पैंतीस, ये दो घंटे में जो रिमेनिंग काम है उसको ख़त्म कर देंगे। और दस घंटे तक ये काम चला था, तो टोटल टाइम कितना लगा भाई इस टैंक को भरने में, दस जमा दो, बारह घंटे में ये काम, ये जो टैंक था ये टैंक बारह घंटे में पूरा भर जाएगा। ये सवाल था भाई, ये इसका आंसर है। एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। देखो हमारे पास उसने तीन टैंक दे, तीन Pipe दे रखे थे, सॉरी, दो का काम था भरने का, एक पंद्रह घंटे में भर दे रहा था, दूसरा बीस घंटे में, तीसरा जो Pipe था उसका काम था पच्चीस घंटे में टैंक को खाली करने का, भरे हुए टैंक को। सवाल में दे क्या रखा था कि भाई तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया, उसके बाद <clears throat> दस घंटे के बाद Pipe जो सी था जिसका काम खाली करने का था उसको बंद कर दिया, तो टोटल जो टाइम लगेगा टैंक को भरने में वो कितना लगेगा। तो भाई तीन सौ, यहाँ से हमने एलसीएम लिया तीनों का कितना है तीन सौ, तो तीन सौ लीटर एक तरह से हमारी फुल कैपेसिटी है टैंक की, वो उतना हमें भरना है।
ये एक घंटे में ये 20 लीटर पानी भरता है, ये बी जो है ये 15 लीटर भरता है, और सी का क्या करता है भाई, 12 लीटर खाली कर देता है एक घंटे। तो तीनों जब एक साथ काम करते हैं तो एक घंटे में कितना काम करते हैं भाई, 23 लीटर पानी भरने का काम करते हैं। 10 घंटे तक तीनों एक साथ चले थे तो 10 एक घंटे में 23 करते, 10 घंटे में कितना कर दिया भाई, 230 लीटर पानी इसमें ऑलरेडी भर दिया। लेकिन अब क्या हुआ, 10 घंटे के बाद सी जो खाली करने का काम था वो बंद कर दिया, अब सिर्फ भरने का काम हुआ। तो रिमेनिंग हमारे पास 70 लीटर और बचा हुआ था टैंक भरने के लिए, वो काम करा ए और बी ने दोनों ने मिलकर। ये एक घंटे में 35 भरते थे, 2 घंटे में कितना कर दिया, 70 लीटर टैंक भर दिया। तो 10 घंटे तक तीनों चले थे, 2 घंटे ये दो चले, टोटल काम हुआ भाई 12 घंटे में। 12 घंटे में पूरा टैंक हमारा भर गया। होप सभी को समझ आ रहा होगा। मैं अपनी तरफ से तो भाई बहुत आसान तरीके से बता रहा हूँ, कोशिश ये रहेगी कि आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूँ। अगला सवाल है, सवाल छोटा सा है लेकिन कई बार लोग गलती कर देते हैं, तो गलती ना हो आपके लिए, उसके लिए ही मैं आपको ये बता रहा हूँ। देखो क्या कह रहा है, दो Pipe है ए और बी, किसी टैंक को साइमल्टेनियसली 24 मिनट, नहीं साइमल्टेनियसली नहीं है सॉरी, अलग अलग है, सेपरेटली 24 मिनट और 32 मिनट में भर देते हैं। अगर दोनों पाइपों को एक साथ चला दिया जाए तो कितने टाइम बाद बी को क्लोज करें कि जो टैंक है उसको भरने में 18 मिनट का समय लगे। थोड़ा सा ट्रिकी है, बस समझने वाली बात है। देखो ए और बी, ए कितनी देर में भर देता है भाई, 24 मिनट में, और ये 32 मिनट में भर दे रहे हैं। ठीक है, दोनों का एलसीएम ले लो, दोनों का एलसीएम कितना आएगा, चौबीस चौका छियानवे, बत्तीस तीस, हाँ 96। ये आ गया दोनों का हमारे पास एलसीएम। ए की एफिशिएंसी कितनी आएगी भाई, 4 लीटर पर आवर, इसको लीटर ही मान लेते हैं, इतने लीटर का टैंक है। चौबीस चौके छियानवे, 4 लीटर पर आवर के हिसाब से भरता है। ये कितना भरता है भाई, 3 लीटर पर आवर के हिसाब से। ठीक है, ये 3 लीटर के हिसाब से भर रहा है, ये 4 लीटर के हिसाब से। देखो अब समझने वाली बात क्या है, वो क्या कह रहा है कि टैंक 18 मिनट में भर जाना चाहिए। कब, कि जब बी कुछ देर बाद बंद कर दिया जाए। ठीक है, अब वही पूछ रहा है आपसे कि कितनी देर बाद बी को बंद करें। लेकिन जो टैंक सॉरी Pipe ए है वो तो भाई कंटिन्यू 18 मिनट चलना ही चलना है, तो ए अकेला 18 मिनट में कितना काम कर देगा, अगर वो निकाल ले हम तो बी को कितनी देर बाद बंद करना है वो भी निकल जाएगा। तो ए एक मिनट में कितना काम कर रहा है भाई, 4 यूनिट, 18 में कितना कर देगा, 18 मिनट में।
मल्टीप्लाई कर दो अट्ठारह से, अठारह चौक बहत्तर लीटर काम कर दिया इसने। तो जो बाकी बच गया वो काम किसको करना है, बी को करना है, क्योंकि ए का तो हमने सारा पूरा अठारह अठारह मिनट का निकाल दिया। देखो वर्किंग टुगेदर में भी अगर एक किसी इंडिपेंडेंट आदमी का हम पूरा काम निकाल लें तो जो शेष काम बचेगा वो दूसरे का ही बचेगा। अब देखो 96 टोटल काम था जिसमें से बहत्तर ए ने कर दिया, कितना बच गया भाई, चौबीस, चौबीस लीटर काम करना है किसको, बी को। कितनी देर में कर देगा, चौबीस बटे तीन, आठ मिनट में ये काम कर दिया इसने। तो भाई टैप कितनी देर बाद बंद करना है, आठ मिनट बाद। आठ मिनट बाद हम टैप बी को बंद कर देंगे तो इस अठारह मिनट में हमारा काम हो जाएगा। Thank you. ये Pipe and Cistern का हमारा लास्ट सवाल है, अल्टरनेटिव वाला और करवा देता हूँ, ये लास्ट इसलिए मैं लास्ट करा रहा हूँ। ये देखो इस टाइप में क्या है, जैसे हमने Time and Work में अल्टरनेटिव वाला करा था सेम है, लेकिन ये पर्टिकुलर सवाल में क्या कह रहा है कि एक Pipe है जो किसी टैंक को दस घंटे में भर सकता है और Pipe बी है जो उस टैंक को तीस घंटे में खाली कर सकता है। कह रहा है टैंक को भरने में कितना समय लगेगा अगर दोनों पाइपों को अल्टरनेटिवली चलाया जाए, कि एक बार भरने वाले को एक बार खाली करने वाले को चलाया जाए, और स्टार्टिंग विद ए, क्योंकि दूसरा इसमें बन ही नहीं सकता। दूसरा जब बन सकता है जब टैंक फुल भरा हो या आधा भरा हो, इस तरह का वो स्टेटमेंट हमें देगा तभी हो सकता है। ठीक है, इस पर्टिकुलर सवाल में क्या पहले कुछ ना कुछ पानी उसमें भरना पड़ेगा जब भी तो खाली वाला चलाया जाएगा। तो अल्टरनेटिव वाला हमने पहले भी किया था Time and Work में, जो लोग Time and Work से जुड़े हुए हैं, जो लोग Pipe and Cistern से जुड़े हैं उनके लिए अभी बता दे रहा हूँ। सेम उसी कॉन्सेप्ट पर चलेंगे, ए और बी आ गया हमारे पास, बी माइनस इसलिए क्योंकि खाली करने का काम कर रहा है। ये दस घंटे लगा रहा है भाई भरने में, ये तीस घंटे लगा रहा है खाली करने में। एलसीएम कितना आएगा, तीस, यानी टैंक की कैपेसिटी कितनी आ गई, तीस लीटर की आ गई। ये एक घंटे में कितना पानी भर दे रहा है भाई, तीन लीटर, तीस बटे दस करोगे तो कितना आ जाएगा, तीन। ये कितना खाली कर दे रहा है, एक लीटर। ठीक है भाई, यहाँ तक कितना सबको समझ में आ गया होगा। ये तीन लीटर भरने का काम कर रहा है, एक लीटर रिताने का काम कर रहा है, खाली करने का काम कर रहा है। अब पहले घंटे में क्या हुआ, फर्स्ट आवर काम किसने करा भाई, ए ने क्या करा, तीन लीटर पानी भर दिया उसमें।
दूसरे घंटे में क्या हुआ, बी ने काम किया, क्या काम करा भाई, एक लीटर खाली कर दिया। तो जैसे हमने Time and Work में करा था, इन दो घंटों के बाद जो तीसरा घंटा रहेगा फिर से बारी किसकी आ जाएगी, ए की, फिर बारी किसकी आ जाएगी, बी की। तो ये साइकिल बार बार क्या होता रहेगा, रिपीट आता रहेगा। इसको हम क्या बोल देंगे, एक साइकिल बोलेंगे। ठीक है, एक साइकिल में हो क्या रहा है, एक साइकिल में भाई मान रहे हैं हम दो लीटर पानी भर जा रहा है। ठीक है, दो लीटर पानी भर गया एक साइकिल में, और एक साइकिल में कितने घंटे, दो। अब फिर से उसी जैसे हमने Time and Work में किया था कि एक साइकिल में जितना काम आया है उससे टोटल काम को डिवाइड करेंगे। पूरा पूरा जा रहा है तो ठीक, नहीं जा रहा है तो फिर जहां तक पूरा जा रहा है उतने साइकिल तो हमने लिखने ही लिखने हैं, फिर जिसकी बारी आएगी वो देखा जाएगा। तो अब टोटल काम था कितना भाई, तीस लीटर काम था, दो लीटर काम एक साइकिल में हो उसे डिवाइड करा, जो आंसर आया वो क्या है हमारे पास, पंद्रह साइकिल। बस ध्यान देना, ये पंद्रह घंटे मत लिख देना सीधे, ऑप्शन में मिल जाएगा पंद्रह भी आंसर, लेकिन वो सही नहीं रहेगा। ये पंद्रह क्या है हमारे पास, पंद्रह साइकिल लगेंगे भाई इस काम को कंप्लीट होने में। ठीक है, लेकिन एक साइकिल में घंटे कितने थे उससे मल्टीप्लाई करोगे जब घंटे आएंगे। तो एक साइकिल में कितने घंटे थे भाई, दो, तो पंद्रह इंटू दो करोगे जब ये आंसर आएगा तीस घंटे में ये कंप्लीट भर जाएगा। होप सबको समझ में आया होगा साइकिल वाला कॉन्सेप्ट। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ। ए था भाई उस टैप का काम था पानी भरने का, बी है उस टैप का काम है पानी खाली करने का। दोनों का एलसीएम लिया, टोटल काम आ गया तीस लीटर, इतने लीटर की कैपेसिटी आ गई टैंक की। ये एक घंटे में कितना काम कर रहा है, तीन लीटर। ये एक घंटे में कितना काम कर रहा है भाई, एक लीटर खाली करने का। तो अब वो साइमल्टेनियसली की बात नहीं कर रहा, वो कर रहा है अल्टरनेटिवली की बात कि पहले घंटे ए ने काम करा, अगले घंटे बी ने करा, इसी तरह से अगर काम चलता रहे तो कितनी टाइम में ये काम या जो हमारा टैंक है ये भर जाएगा। काम बार बार मुंह पे, मुंह में जबान में इसलिए आ रहा है क्योंकि हम Time and Work में भी सेम ही करते थे। ठीक है, तो पहले घंटे में ए ने तीन लीटर भर दिया, दूसरे घंटे में बी ने एक लीटर खाली कर दिया। ओवरऑल रिजल्ट क्या रहा, दो लीटर पानी भर गया टैंक। अब इसको हमने इस दो घंटे के काम को क्या कर दिया, साइकिल, क्योंकि ये फिर से रिपीट होगा और ऐसे ही चलता रहेगा। तो हमने एक साइकिल में दो लीटर काम करा, ठीक है, दो लीटर पानी भर दिया, टोटल काम जो भी था उससे, और एक साइकिल में जितना टोटल पानी भरा गया उससे डिवाइड करा, कितने साइकिल आ गए भाई, कंप्लीट साइकिल आ गए। बाई चांस अगर यहाँ पे पूरा पूरा डिवाइड नहीं होता, बाई चांस यहाँ टैंक की कैपेसिटी मान लो बत्तीस लीटर होती या तैंतीस लीटर होती, तो जो काम बच जाता है, ये पंद्रह साइकिल तो कंप्लीट आ गए, अब जो रिमेनिंग काम बच जाता जिसकी बारी है वो करता भाई।
उससे हो जा रहा है तो ठीक, नहीं तो फिर ये करता, ठीक है। मान लो यहाँ चौंतीस लीटर होता, ठीक है, चौंतीस होता तो ए कर देता अगले अगले घंटे में, भाई यहाँ से कितने पंद्रह साइकिल आ गई, यानी तीस घंटे तो ये हो जाते कंप्लीट। उसके बाद इकतीसवें घंटे में क्या होता, तीन लीटर ये पानी भर देता, ठीक है, ये तीन लीटर और भर देता उसमें, फिर ऐसे चलता रहता, ठीक है। ये इसीलिए है कि ये कॉन्सेप्ट मैंने Time and Work में बहुत अच्छे से कराया है, वो वीडियो देख लेना, उससे ये क्लियर हो जाएगा एकदम से। होप यहाँ तक सबको समझ में आया होगा भाई। ये हमारा लास्ट वीडियो था, इसके बाद अगला चैप्टर हम देखेंगे, मैं डिसाइड करूँगा क्या पढ़ाऊँगा। अगला चैप्टर की वीडियो भी जल्दी आ जाएगी। Thank you so much. Channel को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। चैनल का नाम है eGuruKool. Thank you.